गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग। मैं तरुण डाढ़ा स्वागत करता हूँ हमारे YouTube channel S Chand academy में। स्टूडेंट्स, हम पढ़ रहे थे रीजनिंग, और रीजनिंग के अंदर जो हमारा चैप्टर था वो स्टार्ट हो चुका था अर्थमेटिक रीजनिंग। उसके हम कल हमने हमने कल उसके बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस किए थे, तो आज उन्हीं क्वेश्चंस के सीक्वेंस को आगे बढ़ाते हुए मैं भी आपके सामने आज दोबारा से बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस लेकर आया हूँ। मैं उम्मीद करूँ कि आप शुरू से लेकर अंत तक वीडियो के साथ जुड़े रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन अपना। अब बात करूं भाई मैं आपके पहले क्वेश्चन की। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन रहेगा ये काफी इजी क्वेश्चन है। ऐसा क्वेश्चन आपने मुंह जवानी या फिर लोगों के द्वारा भी काफी बार सुना होगा। जैसे कि क्वेश्चन है, if if ten boys walk ten kilometre in ten days then how many days it will take for three boys to walk ten kilometre. भाई यदि दस लड़के दस दिनों में दस किलोमीटर चलते हैं तो तीन लड़कों की दस किलोमीटर चलने में कितने लगेंगे? ये तो वाली बात हुई ना कि सौ कपड़े अगर एक घंटे में सूखते हैं तो दस कपड़े कितने घंटे में सूखेंगे? तो भाई वो भी एक घंटे में तो सूखेंगे। तो यदि दस लोग भाई दस किलोमीटर चलते हैं कितने, तो दस दिन में, ठीक है, तो तीन लड़कों को दस किलोमीटर चलने में कितने दिन लगेंगे? भाई उनको भी तो दस ही दिन लगेंगे, है ना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा मेरे भाई? इसका आंसर हो जाएगा दस। यही तो आंसर हो जाएगा इसका, डी टेन, है ना। टेन इसका सही आंसर हो जाएगा, दस। ठीक है, काफी आसान क्वेश्चन था। ऐसा क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना बहुत कम है एग्जाम में, लेकिन फिर भी बहुत लोगों को नहीं पता होगा। अब चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। अब क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं आज का क्या है। देखो भाई, क्वेश्चन जो हमने कल किया था उसी टाइप का क्वेश्चन है। जो क्वेश्चन में दिया गया है उसके अनुसार हम चलते रहेंगे, कुछ एक्स्ट्रा दिमाग अपना लगाना नहीं है। क्वेश्चन है when 12 is added to a number, जब किसी संख्या में आप कितना जोड़ते हो, बारह जोड़ते हो, तो यह चार और संख्या के योग के दो गुना के बराबर हो जाता है। Then it is equal to two times the sum of four and the number. ठीक है, समझ में आया आप लोगों के? भाई करना कुछ नहीं है इसके अंदर। दे क्या रखा है आपको? आपको दे रखा है कि when 12 is added to a number, जब किसी संख्या में बारह जोड़ते हैं तो संख्या हम लोगों को पता नहीं है, संख्या मान लेता हूं मैं कितनी, x, यानी कि भाई x में कितना जोड़ेंगे जब हम बारह जोड़ते हैं, बारह, तो क्या होता है, it is equal to two times the sum of four and the number. तो यह चार और संख्या के योग के दुगने के बराबर हो जाता है, यानी कि भाई किसके बराबर हो जाता है ये, चार के और संख्या के दुगने। संख्या कितनी है, x है, तो x का दुगना कितना हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा। ठीक है, नहीं सॉरी, आपकी जो संख्या है वो कितनी है, x है, तो वह चार और संख्या के योग के, यानी कि चार और संख्या कितनी है, x है, उसके योग के दुगुने के बराबर हो जाता है, दुगना। ठीक है, यदि किसी संख्या में बारह जोड़ें तो वह चार और संख्या के योग के यानी कि एडिशन के दुगने के बराबर हो जाता है। तो इसका पूरा फोर प्लस एक्स का कितना लेंगे हम, दुगना ले लेंगे। इसको सॉल्व कर लो मेरे भाई, अब कितना आएगा बताओ, एक्स प्लस बारह लिखा हुआ है यहाँ, और यहाँ कितना है, टू फोर जा एट प्लस टू एक्स। यहाँ मेरे भाई एक्स है, वहां टू एक्स है, जब माइनस करूंगा तो कितना आएगा यहाँ पे, खाली एक्स आएगा ना, एक्स, और यहाँ कितना हो जाएगा चार। तो संख्या कितनी आई आपके पास, संख्या आई आपके पास चार, यानी कि x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, चार हो जाएगी। चार ही आपका क्या है, सही आंसर है डी। ठीक है, तो क्वेश्चन मेरे भाई काफी आसान है, जैसा क्वेश्चन में दिया गया है ऐसा ही आपको करते रहना है, कुछ अपना दिमाग ज्यादा लगाना नहीं है, प्लस माइनस करना आप लोग जानते ही हो। ठीक है, चलिए नेक्स्ट की तरफ, अब क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ चलते हैं। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जो है भाई ये है क्वेश्चन एजेस का, यानी कि उम्र के बारे में दिया गया है। One Vani is an year older than Sumit, Vani Sumit से एक साल बड़ी है। सुमित और जो आपका स्मिथ है वो सलीम से दो साल बड़ा है। Smith is two years older than Salim. Raju is an year older than Salim, और जो राजू है वो सलीम से क्या है, एक साल बड़ा है। सबसे छोटा कौन है, वो is the youngest of all, आपसे ये पूछा गया है। तो क्वेश्चन में जो दे रखा है उसके अनुसार चलूंगा मैं, और जैसे जैसे बोला गया है वैसे वैसे करता जाऊंगा, तो मेरा आंसर अपने आप ऑटोमेटिकली आ जाएगा। ठीक है, अब देखना भाई क्या होगा इसके अंदर। दिया क्या गया हमें, वैनी, सुमित, स्मिथ और सलीम एंड राजू। आपके पास चार लोग हैं, कौन कौन है भाई, वैनी है आपके पास, आपके पास कौन सा है दूसरा, स्मिथ है आपके पास, ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। आपके पास फिर कौन सा है स्मिथ के बाद, सलीम है, सलीम, और भाई चौथा कौन सा आपके पास, राजू है, राजू। अब मैं कौन सा मेथड लगाऊंगा, जो मैं कल यूज कर रहा था, सब नाम लिख लिए, अब जो क्वेश्चन में दिया है उसके अकॉर्डिंग चलता रहूंगा। Vani is an older the an year older than Smith, Vani Smith से एक साल बड़ी है। यहाँ पे आपको किसी की एज बताई नहीं गई कि वो इतने साल का है या फिर वो इतने साल का है, यहाँ खाली आपको डायरेक्शंस दी गई हैं, यानी कि निर्देश दिए गए हैं। Smith is two year older than Salim, Smith भाई सलीम से कितना बड़ा है, दो साल बड़ा है। राजू सलीम से एक साल बड़ा है। तो सबसे छोटा कौन है ये पूछा गया है। तो आप देखोगे भाई सलीम जो है आपका, सलीम, इसका कंपैरिजन दो लोगों के साथ है, स्मिथ के साथ भी है और राजू के साथ भी है। तो भाई सलीम को मैं मानता हूं कितने साल का है, ये एक्स ईयर्स का है, यानी कि इसकी उम्र कितनी है, एक्स ईयर्स है। स्मिथ क्या है भाई, दो साल बड़ा है किससे, सलीम से, यानी कि ये अगर एक्स है तो ये कितना हो जाएगा, एक्स प्लस दो साल का हो जाएगा। राजू क्या है, एक साल बड़ा है सलीम से, सलीम कितना है एक्स का, तो राजू कितने का हो जाएगा, एक्स प्लस वन ईयर का हो जाएगा। अब वैनी क्या है, N year older than Smith, Smith से भी वैनी क्या है भाई, एक साल बड़ी है। अगर ये एक्स प्लस दो है, इसमें एक साल बड़ा होना मतलब क्या है, इसमें भाई मैं एक जोड़ूंगा तो ये एक्स प्लस तीन हो जाएगा ना। यदि मैं इसमें प्लस वन कर दूं तो x plus two plus one कितना हो जाएगा, एक्स प्लस थ्री हो जाएगा। अब भाई x plus three, x plus two, x और एक्स प्लस वन में सबसे छोटी संख्या कौन सी होगी, सबसे छोटी मेरे भाई एक्स ही तो होगी। बाकी देखो एक्स प्लस वन भी एक्स से बड़ा है, यदि हम एक्स में एक जोड़ देंगे तो एक्स से बड़ा हो जाएगा। एक्स प्लस दो भी आपका बड़ा है, एक्स प्लस तीन भी आपका एक्स से बड़ा है, तो सबसे छोटा कौन है इसके अंदर, सलीम है, सलीम। ये रहा आपका ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो जाएगा, सलीम। यही आपसे पूछता सबसे बड़ा कौन सा है, तो भाई सबसे बड़ा बताओ कौन सा होता, सबसे बड़ी होती कौन, वैनी, क्योंकि वो क्या है भाई एक्स प्लस थ्री है। ठीक है, आया समझ में? तो जब भी ऐसे क्वेश्चंस आपके सामने आएंगे तो आप सबके नाम लिखोगे और जो क्वेश्चन में निर्देश या फिर डायरेक्शन दी गई है उसके अनुसार ही चलते रहोगे, आराम से आपका फिर क्या जाएगा, आंसर निकल के सामने आ जाएगा। ठीक है, तो सलीम इसका क्या था, सही आंसर था। नेक्स्ट की तरफ चलते हैं, अब क्वेश्चन नंबर चार की तरफ चलेंगे। हाँ भाई ये है क्वेश्चन थोड़ा, इस क्वेश्चन को करने के लिए आपको स्क्वायर और क्यूब की नॉलेज होनी चाहिए, और मैं कई बार बता चुका हूं कि आप स्क्वायर एंड क्यूब याद कर लें कहां तक के, एक से लेकर तीस तक के। अब क्वेश्चन देखते हैं क्या है हमारा। क्वेश्चन है the sum of a numbers square, किसी संख्या के वर्ग उसके घन, its cube and its next numbers cube, और जो उससे अगली संख्या है ना उसका भी जब घन लेंगे हम, यानी कि उसकी भी क्यूब करेंगे, तो तीनों का सम कितना आएगा भाई, तीनों का जोड़ कितना है, योग कितना है, दो सौ पांच है। तो पूछा है संख्या क्या है, आपसे उस संख्या के बारे में पूछा गया कि संख्या आखिरकार वो है क्या। अब इस क्वेश्चन को करने से पहले भाई आप ध्यान दो, दो सौ पांच लिखा हुआ है आपके पास, दो सौ पांच दिया गया है ना आपको। और मैं यदि ऑप्शन की तरफ जाता हूं, तीन पांच चार और छह, यहां एक लाइन है उसके घन उसके क्यूब के, अगर मान लो संख्या मैं छह मानता हूं भाई, तो छह का क्यूब कितना होता है, दो सौ सोलह, तो वो तो दो सौ पांच से ज्यादा हो जाएगा ना। तो छह संख्या क्या है आपका, छह हो नहीं सकती, क्योंकि मैं भाई उसमें जोड़ना भी तो है, इसका स्क्वायर भी जोड़ोगे, अब दो सौ सोलह में आप छत्तीस भी जोड़ोगे, ठीक है, तो छह तो नहीं हो सकता हमारा, क्योंकि छह का खुद का ही क्यूब क्या है, दो सौ पांच से ज्यादा है। बात करूं मैं चार की, चार का क्यूब कितना होता है, चौसठ होता है। चार का स्क्वायर कितना होता है भाई, चार का क्यूब कितना हो गया, चौसठ हो गया। चार का स्क्वायर कितना हो गया, सोलह हो गया। फिर क्या करना है, अगली संख्या के घन का योग। अब चार से अगली संख्या कितनी है, पांच, पांच का घन कितना होगा, पांच की क्यूब कितनी होगी, एक सौ पच्चीस होगी, यही तो होगी भाई एक सौ पच्चीस। बताओ जोड़ने पे कितना आएगा।
भाई चौसठ और सोलह कितने हो गए? अस्सी हो गए ये दोनों जोड़ के। ये कितना है? 125 है। अब जब इनको जोड़ोगे तो 205 ही तो आएगा आपका। यानी कि संख्या क्या थी हमारी? संख्या हमारी चार थी। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। भाई किसी संख्या के वर्ग, यानी कि चार का वर्ग कितना हो गया? सोलह हो गया। उसका घन यानी कि उसका क्यूब, चार का क्यूब कितना होता है? चौसठ। और उससे अगली संख्या के घन and the next numbers cube, चार से अगली संख्या कितनी है? पांच, उसका क्यूब कितना है? 125 है। तीनों का जोड़ कितना आना चाहिए? 205 आना चाहिए। मैंने यहां पे जोड़ा भाई जब, तो तीनों को कितना आया? 205 ही आ गया ना मेरा। तो ऐसे क्वेश्चन जब एग्जाम में आएंगे तो आप मेरे भाई ऑप्शन से जाओ, ठीक है। एक्स मत मानना इसमें, एक्स मानोगे तो लंबा हो जाएगा क्वेश्चन, आप टाइम ले जाओगे सॉल्व करने में। ऑप्शन देखो और एलिमिनेट करो, यानी कि जो गलत है उसको हटा दो और पता लगाओ कौन सा सही है। मैंने देखा तो चार यहां पे क्या हुआ मेरा फिट बैठ गया, इसलिए मेरा आंसर कितना हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी चार आपका सही आंसर है। आगे होगा आप लोगों की समझ में। अब चलते हैं नेक्स्ट की तरफ, क्वेश्चन नंबर पांच की तरफ। पांचवा क्या है भैया हमारा? देखो पांचवा क्वेश्चन भी आसान ही क्वेश्चन है। क्वेश्चन को पढ़ो पहले ध्यान से और फिर अपना आंसर दो कमेंट बॉक्स में। राकेश डोनेट्स ब्लड ट्वाइस, भाई आपका जो राकेश है तीन साल में दो बार और हर बार कितना? 330 एमएल रक्तदान करता है, ठीक है। वह छह साल में कितने लीटर रक्तदान करेगा? तो भाई वो तीन साल में दो बार करता है, कितना कितना करता है हर बार में? 330 एमएल करता है। पूछा है छह साल में कितना कर देगा, ठीक है। अब देखना थ्री थ्री इयर्स में कितना करता है भाई वो? टू टाइम्स करता है, यानी कि दो बार करता है, ठीक है। हर बार कितना करता है? 330 एमएल। तो भाई दो बार में कितना कर देगा? 330 का दुगना ही तो कर देगा, 660 एमएल ही तो कर देगा, 660 एमएल। यानी कि देखा जाए तो तीन साल के अंदर वो टोटल 660 एमएल रक्तदान कर देता है, ब्लड डोनेट कर देता है अपना। कौन? राकेश। अब पूछा गया है कि छह साल में कितना लीटर डोनेट कर देगा। अब तीन साल में 660 है तो तीन का दुगना कितना होता है भाई? छह साल होता है ना, छह ईयर्स। तो साल दुगनी हो गई तो ब्लड की मात्रा जो डोनेट करता है वो भी क्या हो जाएगी? वो भी दुगनी हो जाएगी। कितना आएगा बताओ जरा, ये 1320 एमएल आएगा। और 1320 एमएल को आप क्या बोल सकते हो? 1.32 लीटर भी बोल सकते हो। या तो आप 1320 लीटर बोल एमएल बोल लो या फिर 1.32 लीटर बोल लो, बात एक ही है। क्योंकि भाई एक लीटर में कितने होते हैं? 1000 एमएल होते हैं। तो भाई जब मैं 1320 एमएल को 1000 से डिवाइड करूंगा तो 1.32 लीटर आ जाएगा। आया समझ में? तीन साल में दो बार करता है, हर बार कितना करता है? 330 एमएल करता है। तो भाई टोटल कितना हो जाएगा? 330 का दुगना 660 एमएल हो जाएगा। कितने? तीन साल में। पूछा है छह साल में, तो तीन का दुगना छह कर दिया हमने और छह सौ साठ का दुगना क्या कर दिया हमने? 1320 एमएल कर दिया। तो 1.32 लीटर, ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा।
ठीक है ना भाई? तो छह साल के अंदर वो अपना एक लीटर और 320 एमएल खून दान कर देता है। कौन? राकेश। आ गया होगा समझ में आप लोगों के में? अब चलते हैं नेक्स्ट की तरफ, क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ चलते हैं। अब ये रहा भाई, आप लोगों ने ज्योमेट्री पढ़ रखी होगी, ठीक है ना, और आप लोगों को इसका आंसर भाई होना पता भी होना चाहिए। अब आप लोगों को पूछोगे भाई कैसा आपने हिंदी नहीं लिखी इसकी, किसकी? ऑप्शंस की, तो हिंदी लिख देता हूं भाई मैं। राइट एंगल ट्रायंगल आप जानते हो क्या होता है आपका? 90 डिग्री का कोण होता है जिसके अंदर, देखो ये वाला, यही तो होता है आपका राइट एंगल ट्रायंगल, इसको समकोण बोलते हो आप। ऑब्ट्यूस एंगल क्या होता है आपका? अधिक कोण होता है, अधिक, ठीक है। एक्यूट क्या होता है आपका? न्यून, न्यून कोण होता है। आइसोस्केलस कौन सा होता है आपका? जिसकी सारी साइड बराबर होते हैं, समबाहु त्रिभुज, समबाहु यानी कि सारी की सारी जो साइड्स हैं यानी कि भुजाएं हैं क्या हैं आपकी? समान हैं। तो आपका ऑप्शन मैंने हिंदी में कर दिया, कोई दिक्कत नहीं होगी। अब अब क्वेश्चन में दिया क्या गया है? क्वेश्चन में दिया गया है आपको कि एक त्रिभुज के कोण two ratio three ratio four के अनुपात में है, यानी कि भाई angles of a given triangle are in the ratio two ratio three ratio four, ठीक है। What kind of triangle is the given triangle? तो वह त्रिभुज है ना जो दिया गया है वो किस प्रकार का है? वो न्यून है, अधिक है, समबाहु है या फिर समकोण है, यानी कि 90 डिग्री का है। आप कैसे पता लगाओगे इस क्वेश्चन का? और हमें जो त्रिभुज के कोण है उनका रेशियो दे रखा है two ratio three ratio four, two ratio three ratio और फोर। आप सभी को पता हुआ कि भाई त्रिभुज हो कोई भी ट्रायंगल है उसके हर एक एंगल का सम कर दें, अगर हम तीनों एंगल्स का सम कर दें यानी कि जोड़ कर दें, योग कर दें, तो कितना आएगा? 180 डिग्री आता है ना, ठीक है। अब उनके कोण किसमें दे रखे हैं? दो रेशियो तीन रेशियो चार में दे रखे हैं। मैं मानता हूं कि भाई दो एक्स, तीन एक्स और चार एक्स हैं, ये तो भाई अनुपात है ना, रेशियो है ना ये, है ना। तो अनुपात में जब मैं एक्स की गुणा कर दूंगा तो कितना कितना हो जाएगा? पहला एंगल मान लो दो एक्स है, तीसरा तीन एक्स है, चौथा तीसरा कितना है? चार एक्स है। तो हमारे पास क्या आ गए ये एक्स की टर्म में एंगल्स आ गए, दो एक्स, तीन एक्स और चार एक्स। इन तीनों का जोड़ होना कितना चाहिए बताओ, कितना होना चाहिए? 180 होना चाहिए ना भाई, सब लोगों को पता है ये। अब चार तीन सात और दो नौ, कितना आया? नाइन एक्स आया। ये कितना है? 180 डिग्री है। तो एक्स कितना हो जाएगा? 20 डिग्री हो जाएगा ना, 20 डिग्री। तो x की जो वैल्यू है वो कितनी है? 20 है। तो आप लोग बताना कि भाई हमारे एंगल कौन कौन से थे, दो एक्स, तीन एक्स और चार एक्स। तो जो भाई एक एंगल होगा वो कितने का हो जाएगा? 20 दूनी 40 डिग्री का हो जाएगा। दूसरा कितने का हो जाएगा?
बीस तिया साठ डिग्री का हो जाएगा और तीसरा कितने का हो जाएगा, बीस चौक अस्सी डिग्री का हो जाएगा। तो आपके त्रिभुज के अंदर जो तीनों कोण आए वो कितने कितने के आए, चालीस, साठ और अस्सी के आए। अब आप लोग जानते हो कि यदि किसी ट्रायंगल के अंदर, यदि किसी त्रिभुज के अंदर कोई हर एक ट्रायंगल, हर एक एंगल जो है, हर एक कोण नब्बे से कम का है तो वो कौन सा त्रिभुज होता है, वो न्यून कोण ही तो होता है, यानी कि एक्यूट एंगल ही तो होता है भाई वो, ठीक है। तो चालीस, साठ और अस्सी क्या है, ये तीनों के तीनों नब्बे से कम है ना, तो मतलब कि हमारा क्या है ये भाई, एक्यूट एंगल ट्रायंगल है, यानी कि न्यून कोण वाला त्रिभुज है ये, ठीक है। चालीस, साठ और अस्सी सभी के सभी क्या हैं, नब्बे डिग्री से कम हैं। और न्यून कोण की कंडीशन क्या होती है कि त्रिभुज के अंदर हर एक एंगल कितने का होना चाहिए, नब्बे से कम का होना चाहिए। चालीस, साठ और अस्सी तीनों ही नब्बे से कम के हैं। तो आप लोगों को समझ में आया किस तरह से मैंने एंगल फाइंड करे और फिर देखा कि वो नब्बे से कम है या फिर ज्यादा है, देखा नब्बे से कम है तो एक्यूट आंसर हमारा हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी आपका सही है। सभी लोगों को समझ में आ गया होगा ये बात। अब नेक्स्ट की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। हाँ भाई, क्वेश्चन है आपका, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चन आपको जहां पे कि बंटवारा होगा आपको एग्जाम के अंदर देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। यहां पे है three friends Aman, Ishan and Anish have twelve, sixteen and three apples respectively. तीन दोस्त हैं अमन, ईशान और अनीस, उनके पास भाई बारह, सोलह और तीन सेब हैं। यानी कि अमन के पास बारह सेब हैं, ईशान के पास कितने सेब हैं, सोलह सेब हैं, और अनीस के पास कितने हैं, तीन सेब हैं, ठीक है। यदि अमन ईशान को अनीस के सेब के दोगुने सेब, अमन क्या काम करता है भाई, ईशान को क्या करता है, जितने अनीस के पास सेब हैं उसके दुगने और अनीस को चार सेब दे देता है। यानी कि अमन ईशान को कितने देता है, जितने अनीस के पास है उसके दुगने सेब अमन ईशान को दे देता है, और अनीस को कितना दे देता है भाई, चार सेब दे देता है। तो पूछा है कि भाई अमन के पास अब कितने सेब बचे, यानी कि अमन ने जब अपने सेब दे दिए दूसरे लोगों को तो अमन के पास फाइनली, ठीक है, अंततः कितने सेब बचे, आपसे ये पूछा गया है। तो आपको करना कुछ नहीं है, जो क्वेश्चन में दिया गया है उसके अनुसार चलूंगा और बाकी क्वेश्चन अपने आप क्या होता रहेगा, सॉल्यूशन की तरफ चलता रहेगा। देखना भाई क्या होगा इसके अंदर। अब देखो कौन कौन से दोस्त हैं, अमन है, ईशान है और अनीस है। आपके पास भाई एक अमन है दोस्त आपका, एक ईशान नाम का दोस्त है, ठीक है, और एक तीसरा कौन सा है, अनीश है।
यही तीन तो दोस्त हैं आपके पास। अच्छा, कितने सेब हैं अमन के पास? बारह सेब हैं। देखो बारह क्वेश्चन में दिए गए हैं, ये अनुपात नहीं है भाई, यहाँ पे बता दिया गया है कितने कितने सेब हैं, तो क्वेश्चन और आसान हो जाएगा यदि अनुपात नहीं होता तो। ईशान के पास कितने सेब हैं? सोलह, और तीन सेब किसके पास हैं? अनीस के पास हैं। अब अमन ईशान को अनीस के सेब के दुगने, भाई अमन क्या कर, काम करता है, ईशान को सेब देता है कुछ, ठीक है, कितने देता है? जितने अनीस के पास हैं उसके दुगने। अनीस के पास कितने हैं? तीन हैं, तो उसके दुगने मतलब छह, तो अमन भाई अपने से छह सेब माइनस कर देगा, किसको दे देगा? ईशान को दे देगा। तो ईशान के पास छह सेब ज्यादा हो जाएंगे ना, अमन के में से छह माइनस कर देने पड़े तो ईशान के में छह जोड़ दोगे आप लोग, जो क्वेश्चन में दे रखा है आपको। और अनीस को कितने सेब देता है भाई? चार सेब देता है। यही अमन आपका क्या काम करता है भाई, अनीस को भी चार सेब दे देता है, यानी कि अनीस के पास चार सेब और बढ़ जाएंगे। अब भाई उसको जब चार देगा तो इसके पास से चार कम हो जाएंगे ना, ठीक है ना। अब भाई पहले कितने थे? बारह थे, इसने दे कितने दिए? छह इसको दे दिए, चार उसको दे दिए, यानी कि टोटल दस सेब इसने क्या कर दिए, अपने डोनेट कर दिए, दान में दे दिए। तो इसके पास बचेंगे कितने भाई फिर लास्ट में? अब दो सेब बचेंगे ना, दो ही तो सेब बचेंगे, जब बारह में से आप दस माइनस कर दोगे, दो ही तो सेब बचेंगे किसके पास? अमन के पास। यही आपसे पूछा गया था कि अमन के पास लास्ट में कितने सेब बचे, तो कितने बचे भाई? डी, यानी कि दो बचे। लेकिन अगर क्वेश्चन में पूछ लेता तो अमन के ईशान के पास कितने हो गए, तो भाई ईशान के पास कितने हो जाएंगे? सोलह और छह, बाईस सेब हो जाएंगे ना ईशान के पास। अनीस के पास कितने हो जाएंगे? तीन और चार, सात सेब हो जाएंगे अनीस के पास। लेकिन पूछा हमसे गया है कि अमन के पास बचे कितने, तो देखा भाई बारह है, छह वहां दिए, चार वहां दिए, दस दे दिए, तो कितने बचे लास्ट में? दो सेब बचे। दो ही आपका आंसर हो जाएगा। आप लोगों को समझ में क्वेश्चन आ गया होगा पूरा, काफी आसान क्वेश्चन है, इस तरह से चलता रहना है खाली सीक्वेंस में जो दे रखा है, कुछ दिमाग एक्स्ट्रा लगाना नहीं है अपना, प्लस माइनस करना आप लोग जानते ही हो, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट की तरफ, क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। बताएंगे भाई सभी इसका क्या होगा आंसर। भाई ऐसा क्वेश्चन हम लोगों ने कल की क्लास में किया था, जहां पे आपने इक्वेशंस बनाई थी। मैं एक हिंट दे रहा हूं, इस क्वेश्चन में इक्वेशन ही बनेंगी और उन इक्वेशन को सॉल्व कर लोगे तो जो पूछा गया है वो आ जाएगा। इक्वेशन बनानी आप लोग जानते हो और उन्हें सॉल्व करना भी आप लोग जानते ही होगे, ठीक है। अब देखते हैं दे क्या रखा है इसके अंदर। यहां दे रखा है the cost of four cycle tyres and three tubes is seven twenty, ठीक है ना मेरे भाई। क्या दे रखा है आपको?
आपको दे रखा है कि आपके पास चार साइकिल के टायर हैं और तीन ट्यूब हैं। टायर के अंदर ट्यूब डलती है ना, तो वही वाली ट्यूब है भाई। कितने के हैं? सात सौ बीस रुपए के हैं। यानी कि चार साइकिल के टायर और तीन ट्यूब कितने रुपए की बैठी? सात सौ बीस की बैठी। जबकि तीन साइकिल टायर और चार ट्यूब कितने की हैं? छह सौ दस की हैं। यदि मैं तीन साइकिल के टायर और चार ट्यूब लेता हूं, यानी कि मैंने खाली ट्यूब और टायर का वो बदल दिया नंबर, कि पहले मैं कितने खरीद रहा था, चार टायर खरीद रहा था, लेकिन अब कितने खरीद रहा हूं मैं, तीन टायर खरीद रहा हूं। तो कितने रुपए के पड़े मुझे? छह सौ दस के पड़े। ठीक है, तो एक ट्यूब की कीमत क्या है, आपसे पूछी गई है कि ट्यूब की कॉस्ट कितनी है एक ट्यूब की। तो मेरे भाई इसके अंदर बनाओगे क्या आप इक्वेशन बनाओगे। इक्वेशन कैसे बनाओगे? जो क्वेश्चन में दे रखा है उसके अनुसार चलते रहोगे, इक्वेशन अपना बनती चली जाएगी। देखो अब क्या होगा, साइकिल का टायर है, ठीक है, टायर हो गया हमारे पास, और एक क्या है आपके पास भाई, ट्यूब है। ठीक है, चार साइकिल के टायर, मैं मानता हूं कि भाई साइकिल के टायर कितने हैं, आपकी कीमत कितनी है, टायर ही है, तो चार होंगे आपके पास, तो इसके अंदर जो कीमत होगी कितनी हो जाएगी, फोर इंटू टायर हो जाएगी। ट्यूब कितनी ली है उसने, तीन ली है, तो तीन इंटू ट्यूब हो जाएगी। इन दोनों का जोड़ कितना आ रहा था पहले, सात सौ बीस आ रहा था ना, सेवन ट्वेंटी। चार टायर की कीमत और तीन ट्यूब की कीमत कितनी थी, सात सौ बीस थी। लेकिन फिर क्या हुआ, तीन टायर की कीमत और चार ट्यूब की कीमत कितनी हो रही है, छह सौ दस हो रही है। तो आपके पास मेरे भाई दो इक्वेशन बन गई ना, देखे जाए तो four tyre plus three tube सात सौ बीस, तीन three tyre plus four tube छह सौ दस। तो दो इक्वेशन है आपके पास। आपसे पूछा है what is the cost of tube, tube की कितनी वैल्यू है, कितनी कीमत है ट्यूब की, वो पूछा गया है आपसे। तो इनको सॉल्व करना है मुझे, मुझे पता लगाना है ट्यूब की कीमत कितनी है। तो भाई मैं टायर वाले जो हैं इनको बराबर कर लूं, यहां चार लिखा हुआ है, यहां तीन लिखा हुआ है, तो यदि मैं ऊपर वाली पूरी इक्वेशन में तीन से गुणा कर दूं और नीचे वाली में किससे गुणा कर दूं, मैं चार से गुणा कर दूं, तो टायर वाला पार्ट हमारे पास से हट जाएगा ना। अब देखना फिर क्या कर दूं मैं उन दोनों को माइनस कर दूं। देखो ये रहा, माइनस कर दिया मैंने। अब भाई तीन चौका बारह है, यहां चार तिया बारह है, तो ये तो कट जाएंगे माइनस करने पे। यहां कितना आएगा, तीन तिया नौ, और यहां कितना आएगा, चार चौक सोलह। तो अब नौ में से जब सोलह माइनस करोगे तो माइनस का सात आएगा ना, माइनस का सात ट्यूब, यही तो आएगा। ठीक है भाई, चार की पूरे में गुणा करनी है आपको, यहां तक गुणा करनी है, यहां तक। ठीक है, अब सात सौ बीस है, यहां तीन सौ गुणा करोगे कितना आ जाएगा बताओ आंसर में, जीरो छह इक्कीस, इक्कीस सौ साठ हो जाएगा इसका। यहां छह सौ दस है, यहां चार है, जब गुणा करोगे कितना आएगा, जीरो चार चौबीस, यानी कि चौबीस सौ चालीस हो जाएगा। अब आपको इक्कीस सौ साठ में से चौबीस सौ चालीस माइनस करना है, तो भाई अब चौबीस सौ चालीस में से इक्कीस सौ साठ क्या कर दो, माइनस कर दो, कितना आएगा, जीरो आठ और दो, दो सौ अस्सी आएगा ना, लेकिन आएगा किसका, ये माइनस का आएगा, क्योंकि दो सौ, चौबीस सौ चालीस क्या है, माइनस का है, बड़ा है, तो कितना आएगा भाई यहाँ पे, यहाँ पे माइनस दो सौ अस्सी आएगा। इस माइनस से ये माइनस चला गया, तो ट्यूब की कीमत कितनी होगी बताओ फिर। अब ट्यूब की कीमत कितनी होगी, दो सौ अस्सी और सात है, जब काटोगे कितना आएगा, चालीस आएगा ना, चालीस, ठीक है। तो एक ट्यूब की कीमत कितनी है आपके पास निकल के, चालीस आई, ये रहा रुपीज चालीस, यही आपका आंसर हो जाएगा। तो भाई दो इक्वेशन बनाई मैंने और सॉल्व कर लिया। एग्जाम में आपको स्पीड से करनी है पूरी, पूरी चीजें ये, ठीक है। टायर और ट्यूब पूरा पूरा मत लिखना, फोर टी लिख लेना, उसको कुछ और मान लेना, एक्स वाई ले लेना, बाकी सॉल्यूशन भाई मेरे भाई इस तरह से ही होगा इसका, ठीक है। चले नेक्स्ट की तरफ अब, चलो भाई क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ चलते हैं। ये रहा क्वेश्चन, काफी आसान है, जो क्वेश्चन में दिया गया है उसके अनुसार चलते रहेंगे और बाकी कुछ करना ज्यादा है नहीं अपने तरफ से, ठीक है। क्वेश्चन क्या है, when a number is increased by fifteen, जब किसी संख्या में पंद्रह की वृद्धि हो जाती है, it becomes एक सौ बारह परसेंट ऑफ इटसेल्फ, तो वह अपनी स्वयं की ही कितनी हो जाती है, एक सौ बारह प्रतिशत हो जाती है। तो संख्या क्या है, तो संख्या पूछनी बता, बतानी है आप लोगों को, संख्या है क्या। ऐसे क्वेश्चन जब आएंगे तो आपको संख्या पता नहीं रहेगी, या तो भाई आप ऑप्शन से कर लो, जो लोग प्रैक्टिस कर चुके हैं जिनको आइडिया है वो तो ऑप्शन से भी कर देंगे इस क्वेश्चन को, बाकी जिनको नहीं पता वो मान लो भाई संख्या मान ली मैंने अपनी एक्स मान ली, ठीक है। इसको कितना बढ़ा, कितनी वृद्धि होती है इसमें, पंद्रह की वृद्धि होती है, यानी कि number is increased by fifteen, तो क्या हो जाता है भाई, वो अपना स्वयं का ही एक सौ बारह परसेंट हो जाता है। स्वयं कितना है वो एक्स है, इसका कितना हो जाता है एक सौ बारह प्रतिशत हो जाता है, एक सौ बारह परसेंट। अब भाई परसेंट का साइन हटाओगे आप तो कितने नीचे कितना आ जाता है, सौ आ जाता है ना परसेंटेज को हटाने पे, ठीक है। अब यही क्वेश्चन आपको भाई मेरे सॉल्व कर लेनी है और कुछ नहीं करना इसके अंदर आपको, ठीक है ना। तो यहां पंद्रह लिखा हुआ है, यहां कितना है एक सौ बारह एक्स बट्टे सौ लिखा हुआ है। ये वाला एक्स उधर जाके कितना हो जाएगा, माइनस का एक्स हो जाएगा। अब ये कितना आएगा, ये आएगा सौ नीचे आ जाएगा। एक सौ बारह में से सौ के कितने बचे, बारह बचे। यहां कितना लिखा हुआ एक्स लिखा हुआ है, ये कितना हो जाएगा पंद्रह, यही तो आएगा। अब भाई चार तिया बारह और पच्चीस चौका सौ, चार से काट लिया ऊपर नीचे मैंने। अब ये तीन है ये पांच है, तो तीन पंजे पंद्रह, इस पच्चीस की गुणा कहां हो जाएगी, इधर हो जाएगी। पच्चीस पंजे कितना होगा, एक सौ पच्चीस होगा। तो x कितना आया, मतलब संख्या कितनी है हमारे पास वो जो पूछी गई है वो एक सौ पच्चीस है। एक सौ पच्चीस कौन सा ऑप्शन है आपके पास, ऑप्शन नंबर डी। तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर हो जाएगा। एक सौ पच्चीस वह संख्या है जिसमें पंद्रह जोड़ने पर वह स्वयं का एक सौ बारह परसेंट हो जाती है। तो जैसे दिया गया है ऐसे करता गया, अपने आप सॉल्यूशन आ गया। काफी आसान क्वेश्चन है, ठंडे दिमाग से करोगे तो बीस पच्चीस सेकंड में मैक्सिमम कर दोगे इसको, वो भी ज्यादा है, दस सेकंड में भी कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट की तरफ अब, चलो भाई नेक्स्ट की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ अब, ठीक है।
ये क्वेश्चन भी उसी प्रकार का है, करना कुछ नहीं है, जो दिया गया है उसके अनुसार चलते रहो भाई। बहुत सिंपल क्वेश्चन होते हैं, ये कुछ दिमाग लगाना ज्यादा है नहीं इसके अंदर, ठीक है ना। देखो क्या है, when a number is added to its next number, जब एक संख्या को उसकी अगली संख्या में जोड़ा जाता है, ठीक है, and another number that is 4 times its next number, और दूसरी संख्या को जो उसकी अगली संख्या का 4 गुना है, तो इन तीनों संख्याओं का योग कितना हो जाता है, 95 हो जाता है। संख्या ज्ञात कीजिए, कुछ नहीं करना, संख्या पता नहीं है मैं तो संख्या क्या मानूँगा, पहले मैं एक्स मान लूँगा, ये तो मानता हूँ मैं जब कुछ पता नहीं होता। जब एक संख्या को उसकी अगली संख्या में जोड़ा जाता है, भाई एक्स है, इसको किसमें जोड़ा जाएगा, एक्स की अगली संख्या में जोड़ा जाएगा, तो एक्स से अगली संख्या क्या होगी, एक्स प्लस वन ही तो होगी भाई। 4 के अगला कौन सा होता है, 5 होता है, यानी कि 4 प्लस 1 होता है। 10 से अगला क्या होता है, 11, यानी कि 10 प्लस 1 होता है। तो ऐसे ही एक्स से अगला क्या होगा, एक्स प्लस 1 होगा। तो भाई जब एक्स को हम एक्स प्लस 1 में जोड़ेंगे, ठीक है, तो क्या होगा, नहीं, एक्स को एक्स प्लस 1 में जोड़ा गया और फिर क्या करा गया, जो उसकी अगली संख्या का 4 गुना है, and another number that is 4 times its next number, इसको भी भाई किसमें जोड़ा जा रहा है, एक्स का अगला नंबर कौन सा था, एक्स प्लस 1 था, उसके भी 4 गुना में जोड़ा जा, जा, जाता है। भाई एक संख्या को उसके अगली संख्या में जोड़ा गया, एक्स को एक्स प्लस 1 में जोड़ा गया, ठीक है, एक्स को एक्स प्लस 1 में जोड़ा गया, और दूसरी संख्या जो उसकी अगली संख्या का 4 गुना है, ठीक है, तो इससे अगली संख्या कितनी है, एक्स प्लस 1 है, इसका भी 4 गुना कितना है, 4 इंटू एक्स प्लस 1 हो जाएगा। तो क्या होता है मेरे भाई, तीनों का जोड़ कितना आता है, 95 आता है। कितना आता है, 95, ठीक है। तो पूछा गया है संख्या क्या है। अब भाई ये x है, ये x plus 1 है, तो कितना हो जाएगा, टू एक्स प्लस वन हो जाएगा। यहां से देखो 4 की गुणा अंदर करूँगा कितना आएगा, चार एक्स प्लस चार आएगा, 95 आपका चल ही रहा है बराबर में। अब चार एक्स और दो एक्स कितना हो गया, छह एक्स हो गया, और एक और चार कितना हो गया, 5 हो गया। है कितना ये, 95, तो छह एक्स कितना आएगा बताओ अब, 95 में से 5 गए, 90 आ गया, तो एक्स कितना हो गया, 15 हो गया। तो संख्या क्या है आपकी भाई, 15 है, 15। ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर हो जाएगा। एक संख्या है उसको उसके अगली संख्या में जोड़ा गया, फिर उसी की अगली संख्या के 4 गुना में भी जोड़ दिया गया उसको, कितना आया सम आपका, 95 आया। तो आपसे एक्स की वैल्यू पूछी गई थी, मैंने सॉल्व कर लिया आराम से, कितना आ गया आंसर आपके पास, 15 आ गया। ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत नहीं थी इस क्वेश्चन के अंदर, ऐसे क्वेश्चन हमने काफी कर लिए हैं अब तक, तो आप एक्सपर्ट हो गए होगे इन क्वेश्चंस में, ठीक है। चलो भाई नेक्स्ट की तरफ चलते हैं अब।
अगला है आपका क्वेश्चन नंबर इलेवन। हाँ भाई ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में काफी पूछा जाता है वाला क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लिख लेना इसके ऊपर, एग्जाम में आने की संभावना काफी रहेगी और करना कुछ नहीं होता, काफी एक लाइन का आंसर है इसका। अगर आप कर भी नहीं पाते तो उसको याद कर लेना, इसका आंसर हमेशा एक कम आ जाता है, ठीक है। इन ए नॉकआउट फुटबॉल, देखो भाई क्या है आपका question, in a knockout football competition 23 teams participated. एक नॉकआउट फुटबॉल प्रतियोगिता है जिसमें कितनी टीमों ने हिस्सा लिया? 23 टीमों ने। अब नॉकआउट का मतलब आप लोग जानते हो क्या होता है? नॉकआउट का मतलब होता है कि भाई जो टीम एक मैच भी हार जाएगी ना, वो तुरंत ही टूर्नामेंट से बाहर हो जाएगी। आईपीएल की तरह नहीं होता कि दस दस मैच खेल रही है एक टीम, बाद में डिसाइड हो रहा है। वहाँ भाई आप एक मैच हारे तो नॉकआउट हो गए आप, खत्म, टाटा बाय बाय, ठीक है। In a knockout football competition तेईस टीमों ने हिस्सा लिया। कितनी टीमों ने हिस्सा लिया भाई मेरे? तेईस टीमों ने हिस्सा लिया। What was the least number of matches they needed to play to decide the winner? तो विजेता का फैसला करने के लिए, विनर डिसाइड करने के लिए उन्हें कम से कम कितने मैच खेलने की जरूरत थी, ठीक है। तो भाई आपको विनर डिसाइड करना है उस टूर्नामेंट के अंदर कि कौन विजेता है, तो कितने मैच खेलने जाने जरूरी हैं उस टूर्नामेंट के अंदर। अब भाई तेईस टीम है, तो एक टीम जो मैं चुन लूँगा मान लो, वो कितनी टीमों से मैच खेलेगी? बाईस टीमों से ही तो मैच खेलेगी, बाईस टीमों से। एक तो वो खुद है, बची कितनी? बाईस। सबसे मैच मैच खेलती रहेगी ना, तो बाईस मैच खेले जाने जरूरी हैं उसके अंदर। तेईस से एक कम, बाईस आंसर आ जाएगा आपका, ठीक है। तो कम से कम बाईस मैच तो भाई खेलने ही पड़ेंगे, तभी डिसाइड हो पाएगा ना कि कौन सी टीम विजेता है। और जो टीम हारती रहेगी वो क्या होती रहेगी? गायब होती रहेगी, ठीक है। तो तेईस टीम है तो भाई बाईस मैच खेले जाने जरूरी हैं। एक सौ एक टीम होती तो सौ मैच खेलने जरूरी होते, निन्यानवे टीम होती तो अट्ठानवे मैच जरूरी थे। तो जितने आपकी टीम दे रखी हो उससे एक कम मैच खिलाना पड़ेगा अगर यदि नॉकआउट टूर्नामेंट की बात कर रहे हो आप लोग। तो ऐसा क्वेश्चन यदि एग्जाम में आपको दिखता है तो जितने आपकी टीम हो उससे एक कम मैच आपको खिलाना पड़ेंगे टोटल। क्या डिसाइड करने के लिए? विनर डिसाइड करने के लिए, ठीक है ना। यहाँ पे तेईस टीम थी तो मैच कितने खेलने पड़ेंगे भाई? बाईस, ठीक है। तो भाई ये क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है, इसको नोट कर लेना। चलिए नेक्स्ट की तरफ। अब देखो भाई नेक्स्ट की तरफ क्या होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। ऐसे क्वेश्चन भैया आप बार बार देख रहे हो, ठीक है, जो कि किसके ऊपर बेस्ड हैं? ये हैं बेस्ड मेरे भाई इक्वेशन बनाने के ऊपर ही बेस्ड हैं ये। ये क्वेश्चन भी इक्वेशन से ही होगा। ऐसा क्वेश्चन आपको दिखे एग्जाम में तो समझ जाना है कि इक्वेशन के बगैर बात बनेगी नहीं।
पिचासी apples are to be distributed in a class. लड़कों और लड़कियों की संख्या कक्षा है भाई, इसके अंदर क्या है, गर्ल्स भी हैं और बॉयज भी हैं। कितने सेब बांटने हैं आपको? पिचासी सेब आपको बांटने हैं, ठीक है। यदि प्रत्येक लड़के को पाँच सेब मिले, हर एक लड़का कितने सेब प्राप्त करता है? पाँच, ठीक है। Every boy gets five apples, then each girl will get seven apples, तो प्रत्येक लड़की को सात सेब मिलेंगे, ठीक है। लेकिन इसका अगर क्या करें भाई, यदि प्रत्येक लड़के को चार सेब मैं देने स्टार्ट कर दूँ तो प्रत्येक लड़की को भाई कितने सेब मिलेंगे? नौ सेब मिलेंगे। तो पूछा है कि कक्षा में कितने छात्र हैं, यानी कि टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने हैं क्लास के अंदर। तो जब भी ऐसी कंडीशंस दिखे आपको क्या करना है, इक्वेशन बनाओ, सॉल्व करो और आंसर प्राप्त करो अपना, सिंपल फंडा है, ठीक है। अब देखना एप्पल कितने हैं, पिचासी हैं। क्लास के अंदर भाई आपके बॉयज भी हैं और गर्ल्स भी हैं, ठीक है। यदि मैं क्या काम करता हूँ, हर एक बॉय को पाँच एप्पल देता हूँ तो पाँच भी हो जाएगा, और हर एक लड़की को कितना देता हूँ मैं, सात एप्पल देता हूँ। लेकिन भाई एप्पल कितने आपके पास, पिचासी हैं, तो टोटल एप्पल कितने बैठेंगे आपके पास, पिचासी ही तो बैठेंगे भाई। हर एक लड़के को पाँच दिए तो टोटल अगर मान लो लड़के बी हैं तो पाँच बी एप्पल दे दोगे आप लोगों को, ठीक है। टोटल लड़की कितनी है, जी है, तो सात सात एप्पल एक लड़की को दोगे, टोटल एप्पल कितने हो जाएँगे, सेवन जी हो जाएँगे, ठीक है। अब दूसरी कंडीशन क्या है, each boy gets four apple, यानी कि भाई अगर मैं हर एक लड़के को क्या दूँ, चार सेब दूँ, ठीक है, तो हर एक लड़की को कितने एप्पल मिल रहे हैं भाई, नौ सेब मिल रहे हैं, यानी कि भाई नाइन जी हो जाएगा। लेकिन मेरे भाई सेब तो अब भी मेरे पास पिचासी ही है, सेब थोड़ी बदल गए हमारे, खाली हमने देने का तरीका बदल दिया। पहले पाँच लड़कों को सात लड़कियों को दे रहे थे, अब क्या काम कर रहे हो, चार लड़कों को और नौ लड़कियों को देने स्टार्ट कर दिया आप लोगों ने। लेकिन सेब कितने हैं मेरे पास, पिचासी ही हैं। अब मेरे भाई आपके सामने दो इक्वेशन आ गई, दो ही आपके पास क्या है, वेरिएबल है बी एंड जी, तो आप पता नहीं लगा सकते क्या पूछा है, how many students are there in the class, कक्षा में कितने छात्र हैं। इसका मतलब कि आपको लड़कों की संख्या लड़कियों की संख्या दोनों निकालनी है और वो जोड़ देनी है बाद में, तो क्या जाएगा आपके पास, कक्षा में कितने विद्यार्थी उनकी संख्या जाएगी। अब भाई देखना यहाँ पे आसान कौन सा पड़ेगा हमारे पास देखा जाए तो, ठीक है। क्या करें इसके अंदर हम, मैं ये बराबर कर लेता हूँ, जी की जो वैल्यू है बराबर कर लेता हूँ मैं, ठीक है। यहाँ भाई नौ है वहाँ सात है, तो यहाँ अगर मैं नौ से गुणा कर दूँ और इस सात की गुणा कहाँ कर दूँ, यहाँ कर दूँ, तो आपके भाई ये जी वाली वैल्यू बराबर हो जाएँगी ना, और फिर क्या कर दूँ, माइनस कर दूँ, ठीक है। देखो भाई नौ सत्ते तिरसठ और सात नंबर तिरसठ, ये दोनों तो कट जाएँगे माइनस होने पे। ये कितना आएगा, नौ पंजे पैंतालीस, ये कितना आएगा, सात चौक अट्ठाईस, यहाँ पैंतालीस हो जाएगा, यहाँ कितना हो जाएगा, अट्ठाईस हो जाएगा। <coughs> तो कितना आएगा फिर बताओ, यहाँ पे सत्रह भी आएगा ना माइनस करने के बाद, ठीक है।
अब यहाँ देखो, यहाँ पिचासी इंटू नौ है, पिचासी इंटू सात है। अब इसमें से इसको माइनस करना है तो कुछ बच्चे क्या करेंगे, पिचासी इंटू नौ की गुणा करेंगे, फिर पिचासी इंटू सात की गुणा करेंगे, फिर बाद में क्या करेंगे, माइनस करेंगे। लेकिन मेरे भाई यहाँ भी पिचासी है, यहाँ भी पिचासी है, तो पिचासी क्या है, दोनों में कॉमन है, खाली अंतर किसके अंदर है, नौ और सात के अंतर है। तो नौ में सात का कितना आया, दो आया, तो पिचासी की दो में गुणा कर लो सिंपल, कितना जाएगा, एक सौ सत्तर आ जाएगा ना, ठीक है। तो सत्रह बी बराबर कितना है, एक सत्तर, तो बी कितना आ जाएगा बताओ फिर, बी आ जाएगा दस। यानी कि आपके पास क्लास में कितने लड़के हैं आपके पास मेरे भाई, दस लड़के हैं। तो लड़के आपके पास आ गए तो लड़कियाँ कितनी होंगी। अब ये वाली दस की वैल्यू आप ना किसी भी क्वेश्चन में पुट कर दो, चाहे तो इसमें पुट कर दो, चाहे इसमें पुट कर दो, ठीक है। मैं पुट कर देता हूं किसके अंदर, मैं मान लो यहां पे पुट कर देता हूं, पिचासी था ना यहां पे, मैं दस की वैल्यू यहां रखूंगा तो दस पंजे कितना हो जाएगा, पचास। सात जी, सात जी, जी हमें पता नहीं है कितना है, ये पचास था, लेकिन है कितना ये पिचासी, तो सात जी कितना जाएगा बताओ, पचासी में से पचास गए, पैंतीस आया ना, तो जी कितना हो गया आपके पास, पांच हो गया। तो भाई बी दस आ गया, जी कितना हो गया, पांच हो गया। अब टोटल बताओ कितने बच्चे हैं, दस और पांच पंद्रह, बी प्लस जी कर दो, B plus G, B plus G कर दो, कितना जाएगा आपके पास, दस लड़के हैं, पांच लड़कियां हैं, यानी कि टोटल भाई आपके पास कितने छात्र क्लास के अंदर, पंद्रह छात्र हैं। ऑप्शन नंबर आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर क्या था, ऑप्शन नंबर ए पंद्रह। तो भाई आपने देखा कि क्वेश्चन कैसे करते हैं, ये वाले इक्वेशन बनाई, सॉल्व करा, आंसर ले लिया अपना, ठीक है। तो आज के सेशन को भाई यहीं पे एंड करते हैं, कल दोबारा ग्यारह बजे आप हमसे जुड़ जाइएगा, क्लासेस अपनी कंटिन्यू करेंगे ये वाली अर्थमेटिक की, ठीक है भाई। नमस्ते, धन्यवाद, ध्यान रखना अपना।